कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र b.ed Entrance Exam 2022 की तैयारी कर रहा है तो उनके लिए हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले आए। जीएस की क्लास छः बजे से अपनी क्लास चलती है डेली, आपको पता है, तो आप अटेंड करिएगा। रीजनिंग क्लास आठ बजे चलती है और हिंदी की लाइव क्लास जो चलती है वो साढ़े नौ बजे चलती है। अब डेली अटेंड करिए। सौ परसेंट क्लियर की वादा कर रहा हूँ कि एंट्रेंस एग्जाम में सौ परसेंट आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो आपके सामने पहला क्वेश्चन को पेश किया जा रहा है, इस क्वेश्चन का आप आंसर बताना है। <clears throat> उसके कुछ सेकंड बाद मैं आपको उस क्वेश्चन का आंसर बोल दूंगा, लेकिन आप कोशिश करिए कि क्वेश्चन को बताने की, ठीक है। तो स्टार्टिंग करते हैं। <clears throat> पहला क्वेश्चन आपके सामने है जीएस के एंट्रेंस एग्जाम की बात। देखो यहाँ जीएस के जो पचास क्वेश्चन आते हैं, मैं आपसे बोलना चाहूंगा कि जो टारगेट रहना चाहिए आपका, ठीक है, कैसे करोगे? <clears throat> Target ऐसा रहना चाहिए कि जीएस के जो क्वेश्चन पचास आते हैं उस पचास में से केवल पच्चीस क्वेश्चन को आप पेपर में करके आएंगे। ज़्यादा की बात नहीं कर रहा कि तीस करके आओ, तो पचास करके आओ। उसके बाद में वही बात करूँ, आप हिंदी का जो आप हिंदी का जो टेस्ट दे रहे हैं, आप पचास में से जो क्वेश्चन आते हैं पचास में से चालीस क्वेश्चन कर देना, ज़्यादा की बात नहीं करूंगा। और वहीं जो रीजनिंग का पेपर आपको हम टेस्ट ले रहे हैं, आप पचास में से केवल, आप पेपर में भी ऐसे ही करके आएंगे, पचास में से चालीस क्वेश्चन। और जो आपका जो कला वर्ग के जो छात्र होंगे या फिर साइंस वर्ग के जो छात्र है वो पचास क्वेश्चन बनते हैं, उस पचास में से पच्चीस क्वेश्चन कर देना, आपको एक सौ तीस प्लस हो जाएगा। एक सौ तीस प्लस कर देगा बड़े आराम से। एक सौ तीस प्लस का मतलब हो गया दो सौ साठ नंबर, और दो सौ साठ नंबर पे आपको गवर्नमेंट एक कॉलेज मिलेगा, वो ये पक्का कह सकता हूं मैं आपसे, ठीक है। समझ रहे हो ना? आज प्रॉमिस करूं आप सभी लोग, आज प्रॉमिस डे है कि आपको इस तरीके से टारगेट को फॉलो करना है। क्वेश्चन को आपको बुक में ज़्यादा जरूरत नहीं करने की, जो हो रहा है उसको कर देंगे, लेकिन बोला इतना क्वेश्चन करके आना। एक सौ तीस प्लस आपके क्वेश्चन हो जाते हैं, दो सौ में से एक सौ तीस क्वेश्चन कर देते हो तो आपका सिलेक्शन एक गवर्नमेंट कॉलेज में होता है, मतलब कि बहुत कम फीस पे आपको एडमिशन मिल जाता है। तो इस तरीके से आपको पढ़ाई करोगे तो कुछ मिल पाएगा। अब चलो स्टार्टिंग करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है सामान्य ज्ञान का। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। यहाँ बोला गया मुद्रा स्फीति निम्नलिखित में कौन सी स्थिति होती है, आपको बताना है। मुद्रा स्फीति में निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति होती है? सभी का आंसर यहाँ राइट आना स्टार्ट हो गया है, और जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है बिल्कुल परम सत्य आंसर होगा। कम वस्तु कह रहा है, कम वस्तु पर अधिक मुद्रा व्यय करना, मतलब कम वस्तु पर अधिक रुपया व्यय करना। मुद्रा का मतलब होता है, मुद्रा का मतलब होता है रुपया, व्यय करना मतलब खर्च करना, ठीक है। कम वस्तु खरीदी और ज्यादा पैसा हमने खर्च किया तो वो क्या कहलाती है, मुद्रा स्फीति के अंतर्गत आती है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर आंसर देंगे सभी लोग। यहाँ बोला गया है गांधी जी, देखो कह रहा है गांधी जी जब दक्षिण अफ्रीका में थे तो उनके द्वारा निम्नलिखित में से क्या प्रकाशित किया गया था? तो एक पत्रिका प्रकाशित की गई थी, याद रखना। एक क्या था? समाचार पत्रिका प्रकाशित, प्रकाशित की गई थी। वो समाचार पत्र जो था, पत्रिका या पत्र, समाचार पत्र कौन सा था जो प्रकाशित किया गया था जब वह दक्षिण अफ्रीका में थे Mahatma Gandhi? Indian opinion, option number जिसने भी दिया है बी बिल्कुल राइट होगा, उन्होंने प्रकाशित किया था, ठीक है। और ये 1903 में अस्तित्व में आया था, 1903 में, 1903 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। वर्ष, यहाँ बोला गया है वर्ष 1665 में पुरंदर की संधि का प्रत्यक्ष उद्देश्य क्या था? आपको बताना है जो पुरंदर की संधि हुई थी उसका उद्देश्य क्या था। चार ऑप्शन आपके सामने है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। और आपका मैं 50 क्वेश्चन यहाँ लेके आऊँ, केवल आप 25 क्वेश्चन आप डेली कर रहे हैं तो आपको मैं वादा कर सकता हूँ कि आपका सिलेक्शन 100% होगा। बस मैं 50 में सिर्फ 25 की बात कर रहा हूँ, जो इतने प्रैक्टिस सेट दे रहा हूँ, 50 में 25 का टारगेट रखिए, ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। जो आपको 100% श्योर है उसको आप बताइए, ठीक है। तो 25 क्वेश्चन का आपका टारगेट रहना चाहिए हर प्रैक्टिस सेट में। जिसने भी ऑप्शन नंबर बी दिया है परम सत्तांश होगा। देखो शिवाजी और जो बीजापुर के जो सुल्तान थे उनके बीच में विवाद के बीच में जो बीज बोना, मतलब बीच में बीज बोना, जब एक शिवाजी थे उनके और बीजापुर के जो सुल्तान थे उनके बीच में विवाद, मतलब कि उनको लड़ाई झगड़ा करने का बीज बोना, ये था इस संधि का मुख्य उद्देश्य, ठीक है। समझ में आ रहा है? पुरंदर संधि का उद्देश्य क्या था कि जो शिवाजी थे और बीजापुर के जो सुल्तान के उनके बीच में विवाद का बीज बोना था। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन को आपको मिलाप करना है, जैसे कि मोहनजोदड़ो किससे संबंधित होगा, हड़प्पा किससे होगा, कालीबंगा किससे होगा, लोथल किससे होगा। तो लोथल का होता है पतन से, ठीक है। और देखो आप जानते हैं मोहनजोदड़ो का किससे होगा, मोहनजोदड़ो का किससे होगा सभी लोग बताएँगे। मोहनजोदड़ो का किससे होगा, ग्रेट बाथ से होगा, ठीक है। मोहनजोदड़ो का ग्रेट बाथ से होगा। उसके बाद हड़प्पा किससे होता, हड़प्पा का होगा स्टैच्यू ऑफ, देखो इस हड़प्पा को हो जाए स्टैच्यू ऑफ प्रिस्ट से, और कालीबंगा का हो जाएगा हल्का चित्र से। तो जितने भी आप देख सकते हैं पहले का चौथा, पहले का चौथा बेटा ऑप्शन नंबर ए होगा। ऑप्शन नंबर जिसने ए दिया है परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन को आपको देखना है। यहाँ बोला गया है रक्त का रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण लाल होता है। तो रक्त का जो रंग लाल होता है, ब्लड का जो ब्लड का जो रंग लाल होता है वो किसके कारण होता है, ये कारण बताना है। तो आपको पता है वो हीमोग्लोबिन के कारण होता है, ये सभी को पता होगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ डी की ओर जाएँगे। चेक करिए आप कितने सही कर पा रहे हैं। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप 50 में से ज्यादा नहीं, आप केवल 25 क्वेश्चन को करिए, आपका सिलेक्शन 100% होगा। वहीं हम रीजनिंग की जो क्लास ले रहे हैं 20 क्वेश्चन आपको मोस्ट इंपोर्टेंट देते हैं, आप डेली क्लास लीजिए और 50 में से आप 40 क्वेश्चन 100% करके आएँगे, मैं आपसे वादा कर सकता हूँ। और वहीं हिंदी की आप क्लास लेते हैं, 50 क्वेश्चन डेली क्लास लेते हैं, आप उसमें से 40 क्वेश्चन परफेक्ट करिए, एक भी क्वेश्चन गलत मत करिए। तो आपको मैं ये कह सकता हूं कि आपको एक गवर्नमेंट कॉलेज 100% मिलेगा। यहां बात करने वाले इस क्वेश्चन को देखो बेटा, हम्म, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? निम्नलिखित में से किसे सफेद हाथियों का देश कहा जाता है? सफेद हाथियों का देश किसे कहा जाता है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। सफेद हाथियों का देश किसे कहा जाता है? थाईलैंड को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? बहुत ही बढ़िया, जिसने भी ऑप्शन नंबर सी दिया है बरगद, बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित विकल्प में से कौन सी मछली है? मछली का नाम बताना। हवेल क्या है? एक स्तनधारी है, आपको पता है ये स्तनधारी होता है, ठीक है, मछली के अंदर का तो नहीं रखा है, बिल्कुल ठीक है। ऑप्शन नंबर जिसने भी सी दिया है परम सत्तानाश होगा, साइमन हो जाएगा बेटा। साइमन क्या होगा? बिल्कुल आपको केवल 25 क्वेश्चन करने, इन 50 क्वेश्चन में से केवल 25 क्वेश्चन राइट देना है बेटा, ज्यादा की बात नहीं कर रहा, आप केवल 25 क्वेश्चन के आंसर दे दीजिए 50 में से। आपका सिलेक्शन में से 25, मैं टारगेट जो आपका रख रहा हूँ, टारगेट जो आपका रख रहा हूँ, मैं केवल 25 क्वेश्चनों का रख रहा हूँ 50 में से, समझ रहे हो? 50 में से 25 क्वेश्चन का रख रहा हूँ, बस वही आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया किसी, यह बोला गया किसी नक्शे पर ढाल को दिखाने के लिए खींची गई असंबंधित रेखाएं क्या कहलाती हैं? मान लो कोई नक्शा है, ये हमारा नक्शा मान लो, ठीक है। अब इस नक्शे पर ढाल को दिखाने के लिए, मतलब ये ढाल इधर को है, इसको दिखाने के लिए जो रेखाएं संबंधित होती हैं उसको क्या बोलते हैं? बिल्कुल ठीक है, उसे हैच्यूर बोलते हैं। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। क्या रहेगा? यहाँ कह रहा है रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर खड़ा व्यक्ति तेजी से आई आती हुई ट्रेन की ओर खिंचाव सा महसूस करता है, इसका कारण क्या है? क्यों महसूस करता है खिंचाव सा? मतलब ट्रेन उसके ओर, मान लो यहाँ ये व्यक्ति खड़ा है, मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे एक व्यक्ति यहाँ खड़ा है, ये व्यक्ति खड़ा है और यहाँ इसके बराबर से एक ट्रेन आ रही है इधर को, ठीक है। अब ये ट्रेन इधर को जा रही है, अब क्या हो रहा है, ये इधर को मतलब कि ट्रेन की साइड में खींचता हुआ महसूस करता है, उसका कारण क्या होता है आपको ये बताना है। Option number D is right होगा। उसके देखो, उसके बीच तेजी से गतिमान वायु, इन दोनों के बीच में जो तेजी से गतिमान वायु होगी उसके कारण दाब में अंतर आ जाता है, तो इसके कारण वो क्या होता है, वो महसूस करता है खींचते हुए को। ऑप्शन नंबर जैसे डी दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर आप देंगे। ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा बताइए। यहां बोला गया नेटवर्क के अंदर बहुत से कंप्यूटर द्वारा भेजे गए भारी मात्रा में डाटा के अधिकतर भर जाने से नेटवर्क डाटा नहीं दे पाता, उसे हम क्या कहते हैं? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे क्या रहने वाला है। मैं यही कहूंगा कि आप इन 50 क्वेश्चन में से केवल 25 क्वेश्चन राइट करेंगे, ठीक है, बस इतना ध्यान रखिए। हम ये नहीं कहता कि आप 50 में से 45 कर दो, 40 करके आना है, कुछ नहीं करके आना। जीएस में केवल मैं यही कहूंगा कि 50 में से आपको केवल केवल 25 क्वेश्चन कर देना है, बस, ज्यादा नहीं कहूंगा, समझ रहे हो? इस क्वेश्चन का आंसर बताना क्या रहेगा।
बिल्कुल ठीक है, जिसने भी ऑप्शन नंबर बी दिया है कंजेक्शन, बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको आपको बताना है सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? सीमांत गांधी है वो किसको कहा जाता है? सीमांत गांधी किसे बोला जाता है? सीमांत गांधी किसे बोला जाता है या किसे कहा जाता है? बिल्कुल ठीक है, खान अब्दुल गफ्फार खान को बोला जाता है, क्योंकि ये पाकिस्तान के निवासी थे जो भारत में स्वतंत्रता जो संग्राम लड़ाए गए थे, ठीक है, उनमें इन्होंने पूरी का भूमिका निभाई थी। मतलब कह सकते हैं स्वतंत्रता संग्राम में इन्होंने भाग लिया था और ये पाकिस्तान में इनका इनका जन्म जो हुआ था वो पाकिस्तान में हुआ था, ठीक है, समझ रहे हो ना, इस बात को याद रखना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तेरहवें क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। कह रहा निम्नलिखित में से में से कौन से ईंधन से सबसे कम पर्यावरण प्रदूषण होता है? कौन से ईंधन से सबसे? डीजल से, डीजल से तो होता है, बहुत ज्यादा हो जाता है। वही बात करें कोयला से तो और ज्यादा होगा भैया। सबसे कम प्रदूषण किससे होगा? केरोसिन से भी होता है, लेकिन हाइड्रोजन से नहीं होता है। हाइड्रोजन से बहुत कम प्रदूषण होता है। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ कह रहा है सूर्य मंदिर कौन से राज्य में स्थित है? सभी को पता होगा, ये सूरज होते हैं, आपको पता है जब सूरज यहाँ होता है तो क्या ये क्या करता है, ये उड़ के उड़ता है ना, सूरज उड़ता है, हम पृथ्वी पर खड़े हैं तो हमें लगता है इस जगह से इस जगह आ गया शाम को, ठीक है। तो ये क्या पूरब से पश्चिम को आ जाता है सूरज। अब आपको लगता है पूरब से पश्चिम तो उड़ के आ रहा है, तो उड़ीसा हम इस तरीके से याद रखेंगे कि सूर्य जो मंदिर है वो उड़ीसा में है और किसने बनाया था, तो नरसिंह देव ने बनवाया था। इस तरीके से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है खुला बाजार कार्रवाई से क्या तात्पर्य है? बेटा खुला बाजार कार्रवाई की बात करें तो क्या कहते हैं, खुला बाजार कार्रवाई क्या होता है? तात्पर्य का मतलब होता है परिभाषा आपको बताना है, डिफाइन करना है बेटा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बिल्कुल ठीक है, जिसने भी ऑप्शन नंबर सी दिया है बिल्कुल राइट होगा। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा कह सकते हैं सरकारी प्रतिभूतियों की खरीद और उनकी बिक्री, ये कहलाता है खुला बाजार कार्रवाई। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है, गुजरात का प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है? गुजरात का नृत्य के बारे में बताना है। कथ, कथकली है, कथक है या फिर भांगड़ा है? भांगड़ा तो पंजाब का, ये सभी को पता होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ देखो, यहाँ जो रहने वाला गुजरात का वो गरबा है, गरबा नृत्य सबसे प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद विधि के समक्ष समानता का अधिकार से संबंधित है? विधि के समक्ष समानता का अधिकार किसमें है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। ये पॉलिटी का क्वेश्चन आया बेटा, ये पॉलिटी का क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं ये पॉलिटी का क्वेश्चन है। अनुच्छेद जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है चौदह, बिल्कुल राइट है, आर्टिकल चौदह में है समानता के, बिल्कुल ठीक है ना, <clears throat> बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? अठारहवें क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे, बताइए। अठारहवां क्वेश्चन बोला गया भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद विधि के सम... ये तो हो गया बेटा, बी इज राइट होगा, हो चुका है। इस उन्नीसवें क्वेश्चन को देखो, यह कह रहा है देखो आपस में जुड़े द्विपीय समूह को क्या कहते हैं? आपस में जो द्विपीय समूह जुड़े होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं?
बिल्कुल सही है, आर्किपेलागो बोलते हैं। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी इज राइट होगा, सी इज राइट होगा बेटा। हम्म। जैसे कि मैं कह सकता हूं आपस में दो द्वीप कौन कौन से हैं, तो एक तो द्वीप हो सकता है अंडमान निकोबार, आप जानते होंगे अंडमान निकोबार, ठीक है, अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार प्लस उसमें एक और जुड़ा है जिसे कहते हैं लक्षद्वीप, लक्षद्वीप। ये दो द्वीप महासागर के, इन दोनों को जब जुड़े होते हैं आपस में तो उनको क्या बोलते हैं, आर्किपेलागो बोलते हैं। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, बीसवां क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे, क्या रहेगा? यहां बोला गया है महात्मा गांधी ने निम्नलिखित में से किसका समर्थन नहीं किया था? महात्मा गांधी ने देखो निम्नलिखित में से किसका समर्थन नहीं, ग्राम पंचायत का, निषेध का, भारी कह सकते हैं भारी उद्योग का या श्रम की गरिमा का। तो सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। कह सकते हैं भारी उद्योग का उन्होंने क्या किया, समर्थन नहीं किया था। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है और इसकी नियुक्ति कौन करता है? इसकी नियुक्ति कौन करता है आपको यह भी बताना है। इसकी नियुक्ति कौन करता है आपको यह भी बताना है। नियुक्ति कौन करता है? तो ये राज्यपाल राष्ट्रपति करता है, याद रखना, राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति करता है और राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, ठीक है। अब यहां देखो बात करने वाले हैं, साथ ही साथ प्रधानमंत्री भी नियुक्ति करता है भाई, पीएम की। अब यहां देखो राज्यपाल, राज्यपाल का देखो यहाँ का राज्यपाल का कार्यकाल कितना होता है, ये पांच वर्ष का होता है। ऑप्शन नंबर हम बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, सोलहवें क्वेश्चन का आंसर आप सभी देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताइए। मैं आपसे वादा कर सकता हूं b.ed Entrance Exam 2022 में आपको 100% गवर्नमेंट सीट मिलेगी, यदि मैं मेरे तरीके से आप पढ़ते हैं तो। वैसे आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या करने वाले हैं। निम्नलिखित में से किसका संबंध गदर पार्टी से नहीं था? किसका संबंध गदर पार्टी से नहीं था आपको बताना है। निम्नलिखित में से किसका संबंध गदर पार्टी से नहीं था बताओ। बिल्कुल ठीक है, बाबा गुरुदत्त की बात करें, इनका था गदर गदर पार्टी से संबंध नहीं था। बाकी लाला लाजपत राय, ये मोहन कह सकते हैं, सोहन सिंह और बाकी मोहम्मद जो है, ये तीनों का गदर पार्टी संबंध था, तो ऑप्शन नंबर बी का नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन को आपको बताना है, ट्रांसफार्म किससे परिवर्तित करके देखो करने की नियुक्ति है, तो ट्रांसफार्म किससे परिवर्तन करने की नियुक्ति है? ट्रांसफार्म जो होता है वो क्या करता है, एसी को एसी में ही ट्रांसफर करता है, लेकिन क्या करता है, जो क्या होता है कह सकते हैं कम वोल्टेज को हाई वोल्टेज में चेंज कर देता है, लो वोल्टेज को, लो वोल्टेज को हाई में चेंज कर देता है, ठीक है, हाई। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, देखो लो वोल्टेज एसी को उच्च वोल्टेज एसी में चेंज कर देता है ट्रांसफार्म, ऑप्शन नंबर बी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे, क्या रहने वाला है।
यह बोला गया कम्यूटिंग का कौन सा प्रकार कम्यूटेशन स्टोरेज और उनके और यह तक कह सकते हैं यहां तक कि एप्लीकेशन को भी पूरे नेटवर्क में सर्विस के रूप में क-, करता है, सर्विस के रूप में करता है, ये आपको बता रहे हैं। यह बोला गया है कम्यूटिंग का कौन सा प्रकार कम्यूटेशन स्टोरेज और यहां तक कि एप्लीकेशन को भी पूरे नेटवर्क में सर्विस के रूप में काम करता है, वो क्या करता है? तो क्लाउड कंप्यूटिंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जिसने ए दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर आप देने वाले हैं, क्या रहेगा? रक्त प्रवाह में, रक्त प्रवाह में हवा के बुलबुले का होना जीवन के लिए क्यों खतरनाक होता है? सब लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहने वाला है? वो इसलिए खतरनाक होता है कि रक्त के प्रवाह में बाधा उत्पन्न हो जाती है। तो रक्त के प्रवाह में क्या हो जाती है? बाधा उत्पन्न हो जाती है। जैसे यहां बोला गया है रक्त के प्रवाह में हवा के बुलबुले का होना जीवन के लिए क्यों खतरनाक है। आपने पता है कि आपको जब भी कोई इंजेक्शन लगाता है, ठीक है, जब कोई इंजेक्शन आपको लगाता है तो उसमें से एयर निकाल लेता है, जो हवा होती है ना भरी हुई, तो एयर निकाल लेता है, वरना ऐसी ठोक दे तो जो बुलबुले होते हैं उसको क्या करते हैं, रक्त के प्रवाह में, कह रहा है रक्त के प्रवाह में बाधा उत्पन्न हो जाती है यदि बुलबुले अंदर पहुंच जाएंगे, तो यही बोला गया। तो ऑप्शन नंबर जिसने दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। Next question, sorry option number C परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है आसपास के वातावरण में पशुओं और पौधों के संबंध में संबंध के अध्ययन को क्या कहते हैं? देखो आसपास के वातावरण और पशुओं के जो संबंध को बोलते हैं वो उसे इकोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? इकोलॉजी बोलते हैं। इकोलॉजी का मतलब होता है परिस्थितिकी विज्ञान। ऑप्शन नंबर जिसने ए दिया है बिल्कुल राइट होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। आप ध्यान से देखिए और क्वेश्चन का आंसर मुझसे करने की पहले कोशिश करिए। कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था? मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कोणार्क मंदिर जो है वो सूर्य मंदिर बोला जाता है, ठीक है, जो उड़ीसा में है, सूर्य मंदिर से बोलते हैं, कोणार्क में है। और कोणार्क कहाँ है बेटा? सूर्य कहाँ है बेटा? कोणार्क जो मंदिर है वो कहाँ है, वो आप कह सकते हैं। और ये कितना नरसिंह देव ने बनवाया था। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। ए वाले जितने भी हैं बिल्कुल राइट होगा। ए जिसने भी, जितने भी है बिल्कुल राइट होगा। और इसका निर्माण कब हुआ था? सूर्य मंदिर का निर्माण, तो आप कहेंगे ये हुआ था 1250 ईस्वी में, ठीक है, बारह सौ पचास, 1250 ईस्वी में। इस बात को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। यहाँ आपको कहा है सम्राट अशोक किसका उत्तराधिकारी था? जो सम्राट अशोक था वो किसका उत्तराधिकारी था? आप सभी लोग बताएंगे। सम्राट अशोक किसका उत्तराधिकारी था? बहुत ही बढ़िया, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बिंदुसार, बिल्कुल राइट हो जाएगा। बिंदुसार का उत्तराधिकारी था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग आंसर देंगे। मैं इसको छोटा कर देता हूं, क्वेश्चन को थोड़ा और छोटा कर देता हूं। देखिए यह इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा?
यह बोला गया है माल्थुसियन की जनसंख्या सिद्धांत के अनुसार क्या होता है? अब सभी कहेंगे जनसंख्या ज्यामितीय अनुपात में बढ़ती है, खाद्य आपूर्ति गणितीय अनुपात में बढ़ती है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। क्या रहने वाला, किसी वस्तु का अधिकतम भार किस स्थिति में होता होगा? बताइए, किसी वस्तु का अधिकतम भार किस स्थिति में हो, होगा? तो अधिकतम भार होता है वो पृथ्वी के ध्रुवों पर होता है। याद रखना, किसी वस्तु का जो अधिकतम भार होता है वो किस स्थिति में होता है? तो पृथ्वी के ध्रुवों पर होता है, ठीक है, पृथ्वी के ध्रुवों पर, याद रखना पृथ्वी के ध्रुवों पर होता है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, निम्नलिखित में से क्या प्रकाश संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो प्रकाश संश्लेषण में क्या चीज सबसे ज्यादा भूमिका निभाती है? तो आपको पता होगा प्रकाश संश्लेषण पौधों में होता है। इसमें होता है बेटा पौधों में। जब प्रकाश संश्लेषण क्रिया जब पौधों में होती है, प्लांट में होती है, आपको पता है जब ये प्लांट में होगी तो आपको पता है सबसे ज्यादा प्लांट में क्या पाया जाता है? हरित ल-, जिसे क्लोरोफॉर्म कहते हैं, हरित लवक पाया जाता है। क्लोरोफॉर्म तो क्लो-, क्लोरोप्लास्ट जिसे कहते हैं, हरित लवक को क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं, तो क्लोरोप्लास्ट सबसे ज्यादा पाया जाता है। यही प्रकाश संश्लेषण में मुख्य भूमिका निभाता है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। इस तरीके से आप ध्यान रखिए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा सभी लोग बताएंगे। हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किसमें देखा गया है? सबसे ज्यादा हरित क्रांति का जो प्रभाव देखा गया है वो किसमें देखा गया है? इफेक्ट, सबसे ज्यादा हरित क्रांति का इफेक्ट किसमें देखा गया है आपको ये बताना है। हरित क्रांति का सबसे ज्यादा इफेक्ट किसमें देखा गया है आपको ये बताना है। बिल्कुल ठीक है, जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है, गेहूं में सबसे ज्यादा देखा गया हरित, हरित क्रांति का इफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहाँ बोला गया है बैंक दर क्या होती है, मतलब बैंक दर की परिभाषा आपको बताना है। बैंक दर किसे कहते हैं ये बताओ, बैंक दर किसे कहते हैं? सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। और पहली बार चैनल पे आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर देंगे ताकि जो भी नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले मिलेगा। आठ बजे से हमारी रीजनिंग की क्लास चलती है, बाकी नौ बजे साढ़े नौ बजे से हमारी हिंदी क्लास चलती है और छह बजे से हमारी जीएस की क्लास चलती है, जो आप इस प्रेजेंट में आप देख रहे हैं। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहने वाला है। बिल्कुल राइट है, ए इज राइट होगा। वह दर जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक और देश के अन्य बैंकों का ऋण हो, ऋण देता है, मतलब वो देखो बैंक दर क्या होती है, मतलब वह दर जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक, मतलब कोई देश है उसका केंद्रीय बैंक और देश के अन्य बैंकों को ऋण देता है। केंद्र का जो बैंक होता है और देश के जो छोटी छोटी बैंकें हैं उनको ऋण दे देता है, वो बैंक दर कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, समझ गए होंगे आई होप। इस क्वेश्चन बोलो, देखो यहां बोला गया निम्नलिखित में से कौन सी कर प्रणाली भारत में आर्थिक विषमता को कम करने में सहायक होती है? बताओ, सभी लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सी कर प्रणाली भारत में आर्थिक विषमता को कम करने में सहायक होगी या सहायक होती है?
थर्टी फाइव को बताना है। तो आप सही सभी कहेंगे प्रतिगामी कर, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा, प्रतिगामी कर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ आगे चलते हैं। देखो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग देंगे। यह कह रहा है भारत के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं उनके पद से कौन हटा सकता है? तो संसद हटा सकती है, पार्लियामेंट जिसे बोलते हैं, संसद हटा सकती है राष्ट्रपति को। आर्टिकल किसके थ्रू? तो आप कहेंगे आर्टिकल इकसठ के थ्रू, महाभियोग लगाकर, ठीक है, इकसठ के थ्रू। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा? सी इज राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहां क्या आ गया, बाढ़ के दौरान नदी चैनल के किनारों के साथ बने चौड़े और नीचे किनारबंदी को क्या कहते हैं? आपको ये बताना है। देखो बाढ़ के दौरान जो नदी के चैनल के किनारे के जो साथ बने चौड़े चौड़े होते हैं और नीचे एक नीचे ओर में जो बना होता है वो होता है जिसे कहते हैं किनारबंदी, उसको क्या बोला जाता है? तटबंध बोला जाता है। बहुत ही बढ़िया, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? आप उसको सिर्फ ये कह रहा हूं कि 50 क्वेश्चन में से आप केवल 25 क्वेश्चन करिए। आपका 25 क्वेश्चन जो भी आपको दिल कर रहा है वो करिए, बस 25 क्वेश्चन हर प्रैक्टिस सेट में आपका होना चाहिए, मैं ये कह रहा हूं, ठीक है। 25 से प्लस तो पहुंचे, नीचे आने की कोई कोशिश मत करना, मैं बता रहा हूं। यहां बोला गया है रेशम कीट अपने जीवन चक्र में किस चरण में वाणिज्यिक प्रयोग का तंतु पैदा करता है? मतलब कहता है वाणिज्यिक प्रयोग का तंतु पैदा करता है, वो कहता है प्यूपा, प्यूपा पैदा करता है ना, तो वही होगा। Option number C is right होगा, प्यूपा से हमें रेशम प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संगीत में सूर की कोटि किस पर निर्भर होती है? सूर की कोटि किस पर निर्भर होती है, सभी लोग बताएंगे। बिल्कुल राइट है, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। मौजूदा हार्मोनिक की, जिसे हम संधान भी बोलते हैं, सन्नाद, सन्नाद बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। चालीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर आप देंगे। समुद्र में अधिकांश ज्वार भाटा किस कारण आता है? समुद्र में सबसे ज्यादा जो ज्वार भाटा आता है वो किसके कारण आता है, आपको बताना है। समुद्र में ज्वार भाटा जो आती है वो लहरें उठती है बड़ी बड़ी, वो किसके कारण होती है, आपको बताना है। बिल्कुल राइट होगा बेटा सभी का ऑप्शन नंबर बिल्कुल ठीक है। जिसने भी ऑप्शन नंबर डी दिया है परम सत्य आंसर होगा। पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण, मतलब पृथ्वी पर जो चंद्रमा का जो गुरुत्वाकर्षण होता है उसके इफेक्ट के कारण क्या होता है, समुद्र में ज्वार कह सकते हैं जो ज्वार भाटा उत्पन्न होती है या उठती है, बात भैया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? कौन सा युग्म है जो सही नहीं है, आपको ये बताना है। आपको नीचे डी की ओर जाएंगे तो देखो कहा गया है मिल्खा सिंह की बात की गई है, और मिल्खा सिंह बेटा शतरंज के खिलाड़ी नहीं थे, वो क्या थे, फ्लाइंग जेट के नाम से जाना जाता है। फ्लाइंग जेट, वो रनिंग करने वाले फ्लाइंग जेट बोला जाता है, आपको पता होगा। हाँ, तो इन्हें फ्लाइंग जेट की संज्ञा दी गई है, ठीक है, इसे शतरंज के अंतर्गत नहीं आएगा, यही ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
तो फ्लाइंग जेट की जो नाम दिया था, फ्लाइंग सिख के भी बोलते हैं उसको, फ्लाइंग जेट, फ्लाइंग सिख भी बोलते हैं, ठीक है। अब फ्लाइंग सिख जो है, ठीक है, अब फ्लाइंग सिख को हम जो उपाधि दी थी वो पाकिस्तान के जनरल ने दी थी, उसका नाम था आयूब खान। आयूब खान ने कहा था कि तुम जो, मिल्खा सिंह से बोला था कि आप फ्लाइंग सिख हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। ये शतरंज के खिलाड़ी नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रनिंग थे, रनिंग करते थे। इस क्वेश्चन को देखो, आर्यभट्ट और कालिदास किस गुप्त शासक के दरबार में थे? जो आर्यभट्ट और कालिदास थे वो कौन से गुप्त शासक के दरबार में रहते थे? तो आपको सभी को पता है, ये तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय के। चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य भी बोलते हैं, इस बात को आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? विक्रमादित्य के आर्यभट्ट बिल्कुल ठीक है, इनके गुरु थे। उन्होंने बताया क्या कहा था कि तुम्हारी जो जीएफ है उसे एक लड़की से प्यार हो गया था विक्रमादित्य को। तो उन्होंने यही कहा कि पहले आपको पूरे देश का सम्राट बनना है, मतलब पूरे भारत देश का सम्राट बनना है, उसके बाद गर्लफ्रेंड को पटाना है। मतलब बात ये कही, मतलब उसके बाद में उसको देखना है, पहले प्यार को त्यागना पड़ेगा। तो उन्होंने कुछ समय के लिए अपने प्यार को छोड़ दिया था। उसके बाद में क्या हुआ था आपको पता है? उसके बाद में जब वो पूरे भारतवर्ष में जब कब्जा किया उन्होंने, जब सम्राट बना था, तो उसके बाद में उस छोरी को उठा के ले आया था जिससे वो प्यार करता था। समझ रहे हो? तो पहले संघर्ष करो, उसके बाद में जो चाहो वो कर सकते हो। तो पहले आपको कुछ बनना पड़ेगा, पावर होनी चाहिए इतना कुछ करने के लिए। तब उसने युद्ध में जीती थी उसको, ठीक है, ये था उसका। <laughs> तो इस तरीके से आपको भी थोड़ी मेहनत करनी चाहिए, उसके बाद में आपका लाइफ पार्टनर बहुत अच्छा मिलेगा। समझो संघर्ष बहुत ज़रूरी है। <clears throat> थोड़ा बात आ गई है इसलिए बोल दिया मैंने। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? नदी की, यहाँ बोला गया इस क्वेश्चन का आंसर बताना है बेटा, नदी की तरुणावस्था में कौन सी प्रक्रिया होती है? तरुणावस्था में कौन, तरुणावस्था जो होती है उसमें कौन सी प्रक्रिया होती है, आपको ये बताना है। तरुणावस्था में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो बिल्कुल राइट हो जाएगा, घाटी को गहरा करना की प्रक्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इसमें आपसे पूछा गया है वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? कितने भाग हैं? तो आप सभी कहेंगे 25 भाग हैं। यदि अनुसूची की बात करें, भारत में अनुसूचियां कितनी हैं, तो आप अनुसूचियों की संख्या बताएंगे 12 है। यदि आर्टिकल की बात करें, आर्टिकल कितने हैं, तो तीन सौ पचास आर्टिकल है। हमारा संविधान कब बना था, कितने दिन में बना था? तो आपको सभी पता होगा 2 वर्ष 11 महीना 18 दिन में बना था।
ठीक है, अठारह माह, ग्यारह महीना अठारह दिन बना था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप सभी लोग बताएंगे। यहां बोला गया है मुगल साम्राज्य सम्राट, मुगल सम्राट जहांगीर ने डॉट डॉट में शालीमार बाग का निर्माण कराया था। तो शालीमार जो बाग है, शालीमार बाग, वो कहाँ पे है आपको बताना है। तो ये किसने कराया था आपको पता है, सम्राट जहांगीर ने कराया था। ये कहाँ पर है बेटा? कश्मीर में है। ठीक है, शालीमार कहाँ बाग है? ये कश्मीर में है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके ऊपर चलता है। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में देंगे। निम्नलिखित में से कौन सा बैंक भारत का सबसे पुराना सर्वोच्च बैंक, सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है? आपको बताना है। जो सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का जो बैंक है वो इलाहाबाद बैंक है। ये तो सभी को पता होगा, इलाहाबाद बैंक है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा, इलाहाबाद बैंक है, बिल्कुल राइट हो जाएगा। हाँ, इसका जो का, प्रधान कार्यालय की बात करें वो कोलकाता में है। ठीक है, कोलकाता, कोलकाता में है। इसका जो मुख्य कह सकते हैं जो प्रधान कार्यालय है वो कोलकाता में है। इसकी स्थापना की बात की जाए वो 1865 में हुई थी। 1865 में इसकी स्थापना की इलाहाबाद बैंक की। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? यह बोला गया वैदिक सभ्यता डॉट डॉट नदी के तट पर विकसित हुई है। जो वैदिक सभ्यता है वो कौन से नदी के तट पर विकसित हुई है आपको बताना है। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में आंसर देंगे। और मैं आपसे देखो 50 क्वेश्चन होने वाले हैं, आप 25 क्वेश्चन जिसने भी टारगेट पहुंच चुका है तो उसके लिए बहुत बढ़िया है, और 25 से जिसका प्लस पहुंचा है उसके लिए वेरी गुड की कह सकते हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आपके लिए यदि टारगेट इससे ऊपर पहुंच रहा है ना, 25 से ऊपर, तो आप समझ लीजिए कि आप बहुत अच्छे खेल रहे हैं और आपको गवर्नमेंट कॉलेज में सीट एक पक्की है आपकी, समझ लो। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर जिसने दिया है डी, सरस्वती नदी के तट पर। ऑप्शन नंबर जिसने डी दिया है परम सत्तांश होगा सरस्वती नदी के तट पर। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? यह बोला गया है महाधमनी डॉट डॉट के शीर्ष पर शुरू होती है। आपको बता रहे हैं जो महाधमनी होती है वो डॉट डॉट के शीर्ष पर शुरू होती है। किसके शीर्ष पर शुरू होती है महाधमनी? बताओ। दाएं अलिंद, दाएं निलय, बाएं अलिंद, बाएं निलय। तो देखो महाधमनी जो होती है वो बाएं अलिंद पर स्टार्टिंग होती है। ठीक है, बाएं अलिंद। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है, धमनी में कौन सा रक्त बहता है? तो आपको शुद्ध रक्त बहता है, शुद्ध रक्त। ठीक है, शुद्ध रक्त बहता है, इस बात को याद रखिए, बहता है। उसके बाद में आपको इस बात को याद रखना है। ठीक है, कोई दिक्कत किसी को तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। उनचासवां क्वेश्चन है बेटा, 22 जुलाई 2014 को उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में किसने शपथ ग्रहण की थी? तो 2014 में जो राज्यपाल थे तो वो कौन थे? आपको पता है वो थे राम नाईक। राम नाईक राज्यपाल थे, लेकिन प्रेजेंट में मतलब वर्तमान में कौन है बताओ? वर्तमान में राज्यपाल कौन है आप सभी लोग बताएंगे। वर्तमान में राज्यपाल कौन है?
आनंदीबेन पटेल, बहुत ही बढ़िया, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है आनंदी, आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल है वर्तमान में राज्यपाल उत्तर प्रदेश की, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जिन्होंने शपथ कब ली थी, इन्होंने शपथ कब ली थी? आप कहोगे ये जो बनी है वो 19 जुलाई को बनी है, 19 जुलाई 2019 को, 19 जुलाई 2019 को उन्होंने शपथ ली है, याद रखना है। आनंदीबेन पटेल ने उत्तर प्रदेश की राज्यपाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? पचासवां क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है। यहां बोला गया उत्तर प्रदेश के किस जिले को पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है? पीतल नगरी किसके नाम से जाना जाता है? आपको पता होगा अलीगढ़ को जो जाना जाता है वो ताली नगरी, ताला की नगरी, ताला नगरी बोलते हैं इसे अलीगढ़ को। और फैजा जो कह सकते हैं एक मेरठ है, मेरठ को हम क्रांति नगरी बोलते हैं, रामपुर को चाकू नगरी बोला जाता है, और वहीं जो फिरोजाबाद है उसको सुहाग नगरी बोला जाता है। लेकिन पीतल नगरी किसको बोला जाता है, ये हमसे पूछा गया है क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ठीक है, जिसने भी ऑप्शन नंबर डी दिया है मुरादाबाद। मुरादाबाद को क्या बोला जाता है? पीतल नगरी की संज्ञा दी गई है। तो ये थे 2022 में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो आपको डेली जो मैं क्लास करा रहा हूं उसको आप अटेंड करिए। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा। आपको जो 50 क्वेश्चन का जो प्रैक्टिस सेट लिया जाता है, केवल इसमें से आप 25 क्वेश्चन करिएगा, मतलब 25 क्वेश्चन करने का आपको प्रयास करना है किसी भी हालत में, ठीक है। 25 प्लस आपको जाता है तो और बढ़िया है, 25 से नीचे मत आइएगा क्योंकि आपको टारगेट लेना है गवर्नमेंट में, चाहे कुछ भी हो जाए। तो इस तरीके से हम तैयारी करेंगे और अच्छे तरीके से एडमिशन लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी आगे से लेकर पीछे तक, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye. Channel को सब्सक्राइब कर लेना, गुड नाइट। मिलते हैं 8 वाली क्लास में, ठीक है। अभी हाल ही में जो 8 बजे हमारी लाइव क्लास चलती है रीजनिंग की, उस क्लास में मिलेंगे, और उसके बाद में 9:30 बजे से क्लास चलती है हिंदी की, उसमें मिलने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है।